ये जो ग्रेवी आपको दिखाई दे रही है, अगर आप इसे एक बार बनाना सीख जाएं, रेस्टोरेंट जाना भूल जाएंगे। इस ग्रेवी से लगभग 15 तरह की सब्जियां बनाई जा सकती हैं।
Hello smarties, welcome to Seema smart kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं एक innovative recipe soya chunks roll curry. ये आपको बहुत पसंद आएगी। इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ expert dish wash bar के बारे में,
जिससे बर्तन पर लगे सारे हल्दी, जले भुने मसालों के दाग चुटकियों में हट जाएंगे और आपको ज़्यादा पैसे भी नहीं खर्च करने पड़ेंगे। तो चलिए बनाते हैं soya chunks roll curry. ये है soya chunks roll curry के इंग्रेडिएंट। आप देख सकते हैं ये सभी इंग्रेडिएंट हर घर में आसानी से मिल जाते हैं। 1 कप soya चंक्स को गर्म पानी में भिगा देना है और साथ में थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। ढक कर 15 से 20 मिनट के लिए रख दीजिए। इतनी देर में ये भीग जाएगा। ग्राम में ये सोया चंक्स लगभग 50 ग्राम है। भीगने के बाद सोया चंक्स साइज में डबल हो जाते हैं। अब सोया चंक्स का इस तरह से दबाते हुए एक्स्ट्रा पानी हमें निकाल देना है। जितने अच्छे से आप पानी निकाल सकते हैं निकाल दीजिए। एक ग्राइंडर लीजिए, इसमें डाल दीजिए आधा चम्मच जीरा, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 3 से 4 हरी मिर्च, 3 से 4 लहसुन और ड्राई किए हुए सोया चंक्स। अब इसे एकदम महीन ग्राइंड कर लेना है, पानी नहीं डालना है, बिना पानी के ग्राइंड करना है। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और जीरा भी साथ में ग्राइंड हो जाएगा। ये देखिए, इस तरह का महीन ग्राइंड करना है। अब इसमें डाल दीजिए 4 चम्मच बेसन। बेसन के बदले आप मैदा, चावल का आटा या फिर कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं। इसमें ही आधा चम्मच लाल मिर्च, 1 चम्मच धनिया पाउडर डाल दीजिए। साथ ही डाल दीजिए स्वाद अनुसार नमक और 2 उबले हुए आलू। उबले आलू को आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं या फिर मेरी तरह पोटैटो मैशर से मैश करके भी डाल सकते हैं। सभी इंग्रेडिएंट को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहे तो हाथों की सहायता से जैसे हम आटा गूंथते हैं सेम उसी तरह से इसे भी गूंथ लीजिए। सभी इंग्रेडिएंट मिल जाएंगे। थोड़ा थोड़ा बैटर हाथ में लेते जाइए और दबाते हुए रोल तैयार कर लेना है, कुछ इस तरीके से। रोल जितना आप टाइट बनाएंगे उतना ही आसानी से आप इसे फ्राई कर सकते हैं। अगर ये थोड़े भी ढीले रहेंगे तो ऑयल में खुल सकते हैं।
सेम तरीके से सभी रोल बनाकर रख लेने हैं। 50 ग्राम सोया चंक्स से लगभग 10 से 12 रोल आसानी से तैयार हो जाएंगे। अब ऑयल को गैस पर गर्म होने के लिए रख दीजिए। एक रोल सबसे पहले तल कर देखिए, अगर ये टूट रहा है तो आपको और बेसन मिलाने की ज़रूरत है, नहीं टूट रहा है इसका मतलब ये एकदम परफेक्ट है। बहुत अच्छे से तेल को गरम कर लेना है। एक एक करके soya रोल डालते जाइए और तल कर निकालते जाइए। ध्यान रहे हमें ऑयल का टेम्परेचर कम नहीं होने देना है, एकदम हाई फ्लेम पर ही इसे तलना है। जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर ये टूट रहा है तो आपको बेसन और डालने की ज़रूरत है, क्योंकि आलू की क्वालिटी अलग-अलग होती है, इसलिए बेसन थोड़ा सा कम या ज़्यादा लग सकता है, या फिर आपने चावल, कॉर्नफ्लोर या मैदा डाला है वो भी थोड़ा सा कम या ज़्यादा लग सकता है। जैसे ही soya रोल का कलर चेंज हो जाए इन्हें निकाल लीजिए। soya रोल को तलने में बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगता है क्योंकि हम इन्हें हाई फ्लेम पर तल रहे हैं। सभी सोया चंक्स रोल तलकर रख लेना है। उसके बाद हम तैयार करेंगे ग्रेवी। 2 चम्मच तेल कढ़ाई में गरम कर लीजिए। अब इसमें डाल दीजिए 1 चम्मच जीरा, 2 तेज पत्ता, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 1 बड़ी इलायची, 1 छोटी इलायची, 2 लौंग, 4 से 5 काली मिर्च, 2 बड़े प्याज बड़े बड़े टुकड़ों में कटे हुए। प्याज को महीन चॉप्ड करने में मेहनत नहीं करनी है क्योंकि हमें इसे ग्राइंड ही करना है। थोड़ा सा चला लीजिए। 5 से 6 हरी मिर्च, 1 से 2 अदरक के टुकड़े, 5 से 6 लहसुन, 12 से 15 काजू डाल दीजिए। अब चलाते हुए इन सभी का कलर चेंज होने तक हमें भून लेना है। फ्लेम को मीडियम रखिए। प्याज का कलर जैसे ही चेंज हो जाए, थोड़ा सा गुलाबी हो जाए, 1 से 2 लाल टमाटर बड़े टुकड़ों में कट करके डाल दीजिए। साथ ही इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा नमक। नमक डालने से टमाटर बहुत जल्दी से कुक हो जाएंगे और मसाला भी जल्दी तैयार हो जाएगा। ढक्कन रख दीजिए, फ्लेम को लो कर दीजिए और अब इसे 2 से 3 मिनट तक लो फ्लेम पर हमें कुक कर लेना है। पर ध्यान रहे बीच-बीच में खोलकर चलाते जाइए, नहीं तो ये सभी जलने लगेंगे। मसाला भुन जाने के बाद इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंडर में डालिए और ग्राइंड कर लीजिए, पर कभी भी मसाले को ठंडा करके ही ग्राइंड करना है। पर कभी अगर ऐसा है आपके पास टाइम नहीं है और आपको गर्म ही ग्राइंड करना है मसालों के साथ 2 से 3 आइस क्यूब्स डालिए और ग्राइंड कर लीजिए। फटाफट ग्राइंड हो जाएगा, ठंडा करने का टाइम भी बच जाएगा। आपको ये मेरी ट्रिक कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए।
इसी तरह की और भी स्मार्ट रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे ये भी बताइए आप और कौन-कौन सी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं।
4 से 5 बड़े चम्मच तेल गरम कर लीजिए और इसमें डाल दीजिए 2 लंबाई में कटी हुई हरी मिर्च और तुरंत ही डाल दीजिए 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च नहीं है, नॉर्मल लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। और तुरंत ही डाल दीजिए ग्राइंड किया हुआ मसाला। अगर आपको भी सब्जी में रेस्टोरेंट वाला कलर चाहिए तो कभी भी तेल में लाल मिर्च डालकर देखिए और उसके बाद बाकी मसाले डालिए। बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला कलर सब्जी में आ जाएगा और आपको फूड कलर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ग्राइंडर में थोड़ा सा पानी डालिए और वो भी इसमें ही डाल दीजिए। अब इन्हें 2 से 3 मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। वैसे मसाले भुने हुए हैं तो ज़्यादा समय नहीं लगेगा। इस ग्रेवी से आप पनीर, आलू, कोफ्ता, सोयाबीन और भी इसी तरह की लगभग 15 सब्जियां तैयार कर सकते हैं। अगर आप वो रेसिपीज़ देखना चाहते हैं मुझे ज़रूर बताइए। और अब इसमें डाल दीजिए धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला। गरम मसाला आप अवॉइड भी कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे किचन किंग मसाला यूज़ किया है। साथ ही डाल दीजिए कश्मीरी लाल मिर्च या फिर लाल मिर्च पाउडर। और अब डाल दीजिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर। 1 से 2 मिनट और भून लेना है और फिर डाल देना है गरम पानी। जब मसाला इस तरह से तेल छोड़ने लगे, लगभग 1 से 1.5 कप या फिर आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उतना गर्म पानी डाल दीजिए। ये देखिए कुछ इस तरह से। ध्यान रहे हमें ठंडा पानी नहीं डालना है। लास्ट में डाल दीजिए स्वाद अनुसार नमक और soya chunks roll. गरम ग्रेवी में soya chunks roll डालिए और सर्व कीजिए। इसे हमें अब और उबालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि already soya chunks roll cook किए हुए हैं।
अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए लाइक कीजिए और अगर नहीं पसंद आ रही है डिसलाइक कर सकते हैं।
लास्ट में इसमें डाल दीजिए चॉप्ड किया हुआ हरा धनिया। लीजिए तैयार है सोया चंक्स करी रोल। एक बात मुझे ज़रूर बताइए, क्या आपको भी इस तरह की सब्जी खाना पसंद है? फिर भी क्या आप इस तरह की स्पाइसी सब्जी बनाने से डरते हैं जिसमें बर्तन साफ करना मुश्किल होता है? चलिए अब देखते हैं soya chunks roll curry कैसी बनी है।
Wow, soya chunks roll curry बहुत ही टेस्टी बना है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए।
क्या आपको भी इन कढ़ाई के जिद्दी दागों का टेंशन होता है? अब हो जाए tension free expert dishwash bar को यूज़ करके। एक्सपर्ट डिशवॉश बार एक इंडियन ब्रांड है। इससे हम हल्दी और जले हुए मसालों के दाग आसानी से निकाल सकते हैं और ये आम हरे बर्तन के साबुन के मुकाबले अच्छी सफाई देता है क्योंकि इसके अंदर है डबल एक्शन फार्मूला। इसलिए मुझे ये बहुत पसंद आया। झाग भी अच्छा बनता है और गलता भी 50% कम है। और सिर्फ 40 रुपये में पूरे महीने भर की सफाई के लिए आपको मिलेंगे इसके अंदर 3 बार्स। एक बार 150 ग्राम का है, साथ में है 2 स्क्रबर और एक स्टील स्क्रबर। सो इसे ज़रूर इस्तेमाल करें और मुझे कमेंट करके बताइए कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। ये जो स्क्रीन पर आपको 2 रेसिपीज़ दिखाई दे रही हैं, इनमें से जो भी आपको पसंद है क्लिक कीजिए। मैं वहाँ आपका वेट कर रही हूँ।